सो ही नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक और नई video में स्वागत है। एंड यहाँ पे यार मेरे पास आया है Redmi 9 Power। इसको काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ, तो आज मैं आपको इसका देने वाला हूँ एक फुल डिटेल्ड कैमरा रिव्यू। तो चलो इस video को शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन जरूर से दबा देना। अगर video पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर से कर देना। Redmi 9 Power आता है यार 48 मेगापिक्सल के Quad Camera Setup के साथ। Quad camera 48 megapixel, 48 megapixel का आपको इसके अंदर मेन सेंसर सैमसंग का देखने को मिल जाता है। उसी के अलावा अल्ट्रा वाइड सेंसर है 8 मेगापिक्सल का, दो दो मेगापिक्सल के मैक्रो एंड डेप्थ सेंसर भी मिलते हैं। उसी के अलावा सेल्फी के लिए आपको 8 मेगापिक्सल का एक और सेंसर यहाँ पे मिल जाता है। स्नैपड्रैगन 662 के साथ आता है, तो डिसेंट सा यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको कैमरा का देखने को मिलता है। बात करें यहाँ पे सबसे पहले मेन कैमरा की, जो कि 48 मेगापिक्सल के है, कि डे लाइट में इसकी इमेजेस कैसी आती हैं। तो डे लाइट में तो यार डिसेंट सी परफॉर्म यहाँ पे कर लेता है। डायनामिक रेंज जो है इसका काफ़ी अच्छा आपको देखने के लिए मिल जाएगा और डिटेल्स जो है बहुत ही सही आ जाती है एंड कलर्स वगैरह भी बहुत ही अच्छे से इसके अंदर आ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे यार कलर्स में कभी-कभी जो टोन है वो थोड़ी सी ग्रीनिश टाइप की हो जाती है और थोड़ी सी पिक्चर अगर आप देखोगे ग्रीनिश येलोइश में थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। उसी के अलावा यार जैसे Xiaomi हर बार करता है, स्काई का कलर यहाँ पे यार थोड़ा सा ओवर सेचुरेट हो जाता है, एकदम ब्लू स्काई हो जाती है, तो ये भी थोड़ा सा वर्क यहाँ पे करने की ज़रूरत है। एंड यार इस फोन में मैंने देखा है कि कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम है एआई मोड के साथ। जैसे ही आप एआई मोड ऑन कर देते हो तो पिक्चर यार थोड़ी सी और भी ज़्यादा ओवर सेचुरेट हो जाती है और सही से बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। उसी के अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे अल्ट्रा वाइड कैमरा की, जो कि 8 मेगापिक्सल के साथ आता है। 8 मेगापिक्सल के कैमरा सेंसर के अंदर सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसकी जो कलर्स वगैरह हैं वो काफ़ी नेचुरल रहते हैं, बिल्कुल भी ओवर सेचुरेट नहीं होते हैं। अब 8 मेगापिक्सल का है तो ज़्यादा डिटेल आप यहाँ पे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते जो कि आपको मेन सेंसर में मिलती है। लेकिन अगर आप देखोगे, कंपेयर करोगे मेन सेंसर और अल्ट्रा वाइड सेंसर में, तो यहाँ पे आप पाओगे कि जो उसका स्काई है वो नेचुरल है, कलर्स है वो नेचुरल यहाँ पे देखने को मिलते हैं और इसके अंदर आपको वो जो ओवर सेचुरेटेड वाली ग्रीनिश या येलोइश टोन है वो इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं मिलती है। बस ये यार कि 8 मेगापिक्सल में आपको इतनी डिटेल नहीं मिलती है अगर आप जूम इन करके देखो। ओवरऑल 8 मेगापिक्सल का ये सेंसर काफी अच्छा डे लाइट में परफॉर्म करता है मेरे हिसाब से। एंड अगर हम यहाँ पे बात करें 2 मेगापिक्सल के मैक्रो कैमरा की, तो उसकी बात करने की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी मुझे लगता है, क्योंकि यार इतना यूजेबल वो कैमरा नहीं है। ना ही आप उसको ज्यादा क्लोज लेके जा सकते हो सब्जेक्ट के कि अच्छी सी मैक्रो आप कैप्चर कर पाओ, और वो काफी दूर रखना पड़ता है। उसके अलावा उसमें आपको ज्यादा कोई डिटेल नहीं मिलेगी, को अगर आप मैक्रो को छोड़ ही दो तो ही ज्यादा बेटर रहता है। अगर हम आगे आ जाएं तो यहाँ पे आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है।
डे लाइट में ये काफ़ी अच्छा सा परफॉर्म करता है। outdoor में सेल्फीज ना बहुत ही अच्छी आपको 8 मेगापिक्सल में मिल जाती है। इसमें भी यार जो डायनेमिक रेंज है काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। कलर्स वगैरह इसमें भी outdoor लाइटिंग में बहुत ही अच्छे से आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। बट डिटेल्स यार इतनी ज़्यादा आपको 8 मेगापिक्सल में नहीं मिलती है। आप इसको यूज़ कर सकते हो सोशल मीडिया शॉर्ट्स के लिए, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप के लिए, वो ठीक ठाक यहाँ पे रहता है। उसी के अलावा अगर आप स्काई में इसकी सेल्फी लेते हो तो आपको स्काई तो पूरी आपको ब्लूश देखने को मिलेगी। सब्जेक्ट भी ठीक ठाक आपको डे लाइट में आ जाता है। पोर्ट्रेट मोड में भी काफी अच्छे से वर्क करता है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बस शर्त यह है कि यार इसके अंदर भी आप ब्यूटीफाई मोड या एआई मोड को बिल्कुल भी ऑन मत करिए। I don't know क्या दिक्कत यहाँ पे है, लेकिन अगर आप ब्यूटीफाई मोड या एआई मोड ऑन करते हो तो क्वालिटी आपको बहुत ही बेकार देखने के लिए मिलेगी। कभी-कभी तो कलर्स ही एकदम डल हो जाते हैं और कभी-कभी काफी ज्यादा ओवर सैचुरेट यहाँ पे कर देता है। अब यहाँ पे बात करें indoor लाइटिंग में तो मेन कैमरा 48 मेगापिक्सल का जो सेंसर है indoor लाइटिंग में काफी पुअर सा परफॉर्म करता है। मुझे यार अच्छा इतना नहीं लगा, लेकिन अगर आपके पास लाइटिंग कंडीशन बहुत ही अच्छी है, जैसे कि मेरे पास अभी बहुत ही अच्छी लाइटिंग कंडीशन है, यहाँ पे मैं फोटोज वगैरह क्लिक करता हूँ तो काफी अच्छी आ जाती है। मान लो यार अगर आपके घर में एक दो ट्यूबलाइट जल रही है और आप उसमें क्लिक करना चाहोगे तो यार पिक्चर बहुत ही ज्यादा ब्लिमिश टाइप की आती है और डिटेल तो ना के बराबर ही आपको देखने के लिए इसके अंदर मिलती है। मैं कहूंगा यार अबव एवरेज थोड़ा सा शॉट इसमें आपको देखने के लिए मिलता है। indoor लाइटिंग में, आर्टिफिशियल लाइटिंग में इतनी अच्छे से ये कैपेबल नहीं है, परफॉर्म बिल्कुल भी नहीं कर पा रहा है। और मेन रीजन मुझे इसका लगता है जो कि है सॉफ्टवेयर, क्योंकि यार इसके अंदर मैं गूगल कैमरा टेस्ट कर रहा हूं, उसके बाद तो यार ये जमीन आसमान का फर्क हो जाता है indoor लाइटिंग में। जब यहाँ पे मेन कैमरा से फोटोज वगैरह यहाँ पे क्लिक करता हूं तो वो काफी डिफरेंस आपको देखने के लिए इसके अंदर मिलने वाला है। तो ऑप्टिमाइजेशन की यहाँ पे काफी ज्यादा जरूरत है MIUI में। अगर आप एआई मोड वगैरह भी ऑन करते हो तो इसमें बस वही करता है, कलर्स को बूस्ट करता है, बाकी कोई और काम यहाँ पे नहीं कर पाता है 48 मेगापिक्सल का सेंसर। उसी के अलावा अगर बात करें 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, तो देखो अल्ट्रा वाइड मुझे बिल्कुल भी निराश नहीं करा है, उसमें कलर्स वगैरह भी काफी अच्छे से आ जाते हैं। बस इतना है कि यार उसमें आपको ज्यादा कोई डिटेल वगैरह नहीं मिलेगी। एवरेज शॉट आपको मिलता है कि हाँ यार अब बस आप एक चीज में देख सकते हो कि वो उतना कैप्चर कर लेता है। जूम वगैरह करने के लायक आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड तो बिल्कुल भी नहीं मिलता है। लेकिन अगर अब हम आए यहाँ पे सेल्फी में, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा निराश मुझे सेल्फी ने करा है, जो कि 8 मेगापिक्सल की आपको indoor लाइटिंग में जब आप लोगे ना तो वो एकदम टोटली बहुत ही ज्यादा बिलो एवरेज इमेजेस निकल के आती हैं। कुछ ब्लर्ड इमेजेस आती आती हैं, किसमें डिटेल नहीं रहती है और आर्टिफिशियल टाइप की इमेजेस टाइप लगती है। और जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आपने गलती से ब्यूटीफाई या एआई मोड ऑन कर दिया तो काफी बेकार यहाँ पे इमेजेस हो जाती हैं। indoor लाइटिंग में खासकर बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइजेशन करने की जरूरत है, चाहे वो सेल्फी हो चाहे यार आपका मेन कैमरा की हो। लेकिन आप वेट करो थोड़ा सा, मैं आपके लिए यहाँ पे जी कैम जरूर से एक लेके आने वाला हूँ, जिसमें आपको जो भी प्रॉब्लम ये कैमरा की भी दिख रही है वो सॉल्व काफी अच्छे से सॉल्व होने वाली है। उसी के अलावा अगर इन द लास्ट बात करें वीडियो की, तो वीडियो में भी यहाँ पे आपको 1080p थर्टी एफ पी एस मिलता है। बस निराशा इसलिए है कि आपको इसके अंदर कोई भी इमेज स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है। Xiaomi के पुराने काफ़ी सस्ते वाले फ़ोनों में भी हमने उसको देखा है कि इमेज स्टेबलाइजेशन देता है, लेकिन यहाँ से उन्होंने हटा दिया है। तो इस करके यार जो आपको क्वालिटी एक स्मूथनेस मिलती है वो इमेज स्टेबलाइजेशन इसमें नहीं मिलती है, तो उससे थोड़ा सा यार परफॉर्मेंस काफ़ी बेकार हो जाता है। अल्ट्रा वाइड भी यहाँ पे कैप्चर कर सकता है वीडियो एंड मैक्रो में भी आप रिकॉर्ड कर सकते हो, वो ओवरऑल ठीक ठाक आपको यहाँ पे दे देते हैं। लेकिन अगर आपको वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए कोई कैमरा चाहिए, फ़ोन चाहिए, तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप Redmi 9 Power को यहाँ पे लो। बाकी कैमरा काफ़ी अच्छा आपको कैपेबल है परफॉर्मेंस के लिए, बस यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है कि यहाँ पे जो उसका MIUI का सॉफ्टवेयर है वो इतने अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। लेकिन यार जी कैम काफ़ी जल्दी मैं लेके आने वाला हूँ, जहाँ पे आपको ज़मीन आसमान का पूरा फर्क देखने को मिलेगा दो पिक्चर्स के बीच में। फिलहाल तो इस video में बस इतना ही। होपफुली अगर आपको video पसंद आई है तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। फिलहाल इस video में इतना, मिलता हूँ नई video में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।